तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे itrifal mulayyan के बारे में। ये जो itrifal mulayyan जो ये मेडिसिन है, इसके क्या फ़ायदे हैं, कैसे आपको लेना है, इसके ingredients क्या हैं, साइड इफेक्ट क्या हैं, ये सारी जानकारी जो है आज की इस video में आपको दूंगा। देखिए दोस्तों, ये जो itrifal mulayyan है इसे बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे कि हमदर्द हो गई, न्यू शमा हो गई, देहलवी हो गई आदि और भी कंपनी को ये आता है। तो आप चाहें तो किसी भी कंपनी का ले सकते हो, क्योंकि ये एक unani medicine है। तो आप इसे जो यूनानी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसे जो है खरीद सकते हो, या आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। ऑनलाइन खरीदने की लिंक के video के डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है। और अगर हम इसके ingredients की बात करें तो इसमें बहुत सारे ingredients है वो शामिल किए गए हैं, जैसे कि इसमें है आंवला, बादियान, पोस्त हलेला जर्द, पोस्त बहेड़ा, सना, हलेला शिहा, घी आदि इस प्रकार के और भी इंग्रेडिएंट जो है इसमें शामिल किए गए हैं, जिससे ये itrifal mulayyan है वो बनाया गया है। तो फ़ायदों की अगर हम बात करें तो देखिए इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहला तो यह है कि यह आपके डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी है। अगर आपको कब्ज, constipation इस प्रकार की अगर आपको समस्या है तो उसमें काफ़ी फ़ायदेमंद है। खाना जो है सही तरह से नहीं पचता, अपच, इंडाइजेशन की समस्या है तो उसमें फ़ायदेमंद है। इसके अलावा गैस की समस्या होती है तो उसमें ही फ़ायदा करती है। ये कब्ज और गैस की प्रॉब्लम को दूर तो करती ही है, साथ में आंतों के मूवमेंट को ठीक कर हाजमा दुरुस्त करने में भी जो है मदद करती है। दोस्तों, इसके अलावा देखिए कब्ज की वजह से होने वाले सरदर्द और migraine में भी इससे फ़ायदा होता है, और इसके अलावा सर्दी जुकाम में भी इससे जो है फ़ायदा मिलता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से देखा आपने कि इसके कितने सारे फ़ायदे हैं। खास तौर से अगर आपको कब्ज, constipation इस प्रकार की अगर आपको समस्या है तो उसमें तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर हम इसके डोज की बात करें तो 10 ग्राम आपको जो है लेना होता है रात में सोने से पहले, और आप इसे जो है हल्के गुनगुने पानी के साथ है वो ले सकते हैं, या आप इसे हल्के गुनगुने दूध के साथ भी है वो ले सकते हैं और रात में सोने से पहले। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से सलाह लें, क्योंकि देखिए डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे ना लें, या अधिक जानकारी के लिए डॉक्टर से सलाह लें। साइड इफेक्ट की अगर हम बात करें तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन जो शुगर के मरीज हैं, डायबिटीज़ के जो पेशेंट हैं, वे इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। तो दोस्तों, ये थी itrifal mulayyan के बारे में जानकारी। फिर भी दोस्तों कोई सवाल है आपका, कुछ पूछना चाहते हैं आप, तो आप मुझे कमेंट्स द्वारा भी पूछ सकते हैं। Video अगर आपको पसंद आए हो तो लाइक करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली video आपके पास सबसे पहले पहुंचे। मेरा नाम है जितेश और आपने इस video को इतना कीमती समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।